Hey guys, welcome back to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ लेकर आई हूँ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी जो कि है प्रोटीन पाउडर की। तो मोस्टली हम जो है मार्केट से प्रोटीन पाउडर ख़रीदते हैं, लेकिन आज मैं ये जो रेसिपी है वो घर पर ही बनाने वाली हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं प्रोटीन पाउडर। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए हमें चाहिए पैन। ये मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और पैन में मैंने डाले हैं 10 से 12 बादाम लेने हैं बादाम, और उसी के साथ हमने ये 10 से 12 काजू लिए हैं और 1/4 कप मैंने लिए ये मूंगफली के दाने। ये सारी चीज़ें डालने के बाद हमें इन्हें रोस्ट करना है। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें इन्हें रोस्ट कर लेना है जब तक ये अच्छे से रोस्ट नहीं हो जाते, हल्के से जो है गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते, उतना हमें इन्हें रोस्ट कर लेना है। मूंगफली पे एक स्पॉट आने लगा रोस्ट होने के बाद। ये देखिए अभी जो है मूंगफली पे और काजू पे हल्का हल्का स्पॉट आ गया है ब्राउन जैसा। तो बस ये अच्छे से भुन चुके हैं। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल देंगे और ठंडा होने देंगे। और उसी के साथ सेम पैन में अब हम रोस्ट करेंगे गेहूं का आटा, यानी कि व्हीट फ्लावर, जो हम नॉर्मल घर में रोटी बनाने के लिए यूज़ करते हैं, ये वही गेहूं का आटा है। तो ये मैंने 1/4 कप गेहूं का आटा लिया है। इसे भी हमें रोस्ट कर लेना है एकदम लो फ्लेम पर। तो एकदम लाइट ब्राउन होने तक हमें जो है आटे को रोस्ट कर लेना है। ये देखिए अभी आप देख सकते हैं कि जो आटा है उसका कलर जो है हल्का सा ब्राउन हो गया है, अच्छे से भुन चुका है आटा, इसमें से एक अच्छी खुशबू आ रही है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे भी एक प्लेट में ठंडा होने देंगे। तो सारी चीज़ें ठंडी हो गई हैं। उसके बाद मैंने लिया है एक ये ग्राइंडर जार, और जार में हम ऐड करेंगे जो हमने मूंगफली और काजू और बादाम को रोस्ट किया था, उन्हें ठंडा कर लिया था वो। उसी के साथ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1/4 कप चीनी। आप चाहें तो इसकी जगह पर पाउडर शुगर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर चीनी ली है। और ये 1/4 कप गेहूं का आटा जो हमने रोस्ट किया था, और इसको एक क्रीमी फ्लेवर देने के लिए जब हम दूध में से मिलाते हैं तो इसे क्रीमी फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ 1/4 कप ये मिल्क पाउडर। और एक चॉकलेट फ्लेवर देने के लिए मैंने इसमें डाला है 2 टेबल स्पून कोकोआ पाउडर। अभी हमें क्या करना है कि जार का लिड लगा देना है और इसे एकदम फाइन जो है हमें पीस लेना है, इसके एक पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। ये मैंने यहाँ पर सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लिया है और ये अच्छे से मिक्स भी हो चुकी हैं। मैं भी आपको चेक कराती हूँ। तो ये देखिए अच्छे से पिस चुकी हैं, बिल्कुल वैसा ही पाउडर बनकर तैयार हुआ है हमारा, जैसे हम मार्केट से लेके आते हैं Horlicks या bournvita जो हम लेकर आते हैं, ये बिल्कुल वही टेस्ट इसका जो है बनकर तैयार हुआ है। आप एक बार इस रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और इसे दूध में मिलाकर पिएं, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रेसिपी है ये।
तो बच्चे जो हैं वो बड़े मज़े से अब दूध को पिएंगे। बस आपको ये मिलाना है दूध में और बहुत ही मज़े से बच्चे दूध को पिएंगे। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं रेसिपी आपको कैसी लगी। तो तब तक के लिए thank you friends, bye bye. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ।